नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel online panchayat में। आप सभी को पता ही है मेरी YouTube channel online panchayat है और आप अधिक से अधिक सब्सक्राइब करें जिससे आपको मेरे प्रत्येक नए वीडियो और प्रत्येक नए अपडेट की जानकारी प्राप्त होती रहे। जी हाँ दोस्तों, लोकसभा निर्वाचन 2024 दोस्तों आप डेली जो भी लोकसभा निर्वाचन से संबंधित अपडेट आ रहे हैं मैं आपको बताया जा रहा हूँ। फॉर्म नंबर ट्वेल्व डी किस तरह से भरा जाए और भी चीज़ें BLO एप्प से संबंधित भी। तो आज हम देखेंगे BLO एप्प के माध्यम से हम फैसिलिटीज़ को अपडेटेड किस तरह से कर सकें, व्यवस्था जो अरेंजमेंट्स है उसको अपडेट किस तरह से कर सकें, उसके साथ ही एएमएफ और ईएमएफ की पूरी एंट्री, मूलभूत सुविधाओं की जो एंट्री है वो online किस तरह से BLO एप्प के माध्यम से कर सकें, और जो चार फोटोज़ हैं, चार व्यू की जो फोटो है वो हम अब लोकसभा निर्वाचन के तारतम्य में किस तरह से अपडेट कर सकें, क्योंकि हमारे पास अभी तक हमने पहले की अपडेट करके रखी होंगी फ़ोटो, तो अब हमें अब लोकसभा निर्वाचन चूँकि आ चुका है 2024, तो इसके तारतम्य में हमें नई फ़ोटो अपलोड करना है, तो वो किस तरह से अपलोड होगी, क्योंकि पहले की उसमें फीड है तो उनको डिलीट किस तरह से करना है और नई अपलोड किस तरह से करना है वो भी हम आज के इस वीडियो में देखेंगे। ठीक है, और भी बहुत सारी जानकारी दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको मिलेगी जानने को, तो पूरा वीडियो आप स्टेप बाय स्टेप ध्यान से कीजिएगा और अपडेट फैसिलिटीज़ जरूर कर लीजिए, क्योंकि लोकसभा निर्वाचन 2024 के लिए हमें एक बार पूरी फैसिलिटीज़, पूरी व्यवस्था एएमएफ और ईएमएफ को अपडेट करना ही है। तो ये कार्य आप सबसे पहले कर कर रख लीजिए BLO एप्प के माध्यम से।
तो दोस्तों इसके लिए आपको करना क्या है, सर्वप्रथम आपको गूगल प्ले स्टोर में BLO एप्प को अपडेट करना है। यदि आपके पास पहले से इंस्टॉल है तो आप अपडेट ज़रूर कर लें, क्योंकि नए नए वर्जन आते रहते हैं। तो गूगल प्ले स्टोर में जाएं, BLO एप्प लिखें, BLO एप्प मैं अपडेट कर चुका हूँ इसलिए इंस्टॉल दिख रहा है और ओपन का डायरेक्ट दिख रहा है। आपके उसमें अपडेट का ऑप्शन आ जाएगा, अपडेट कर लें और फिर ओपन करें। तो यहाँ से भी ओपन कर सकते हैं और बाहर जो आइकॉन बना वहाँ से भी ओपन कर सकते हैं। तो ओपन पर क्लिक कर लें। ओपन पर क्लिक करने के बाद यहाँ आपको पहले ही ऑप्शन दिखेगा फैसिलिटीज़ का। ठीक है, तो फैसिलिटीज़ वाले ऑप्शंस पर हम क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे तो हमारे सामने कुछ जानकारियाँ दिखने लगेंगी। यहाँ पर कुछ क्षणों का इंतजार करना पड़ेगा हमें। यहाँ polling station name and address दिखने लगेगा, नाम और उसका एड्रेस दिखने लगेगा, जीपीएस कोऑर्डिनेट्स दिखने लगेंगे, अक्षांश, देशांश, लेटीट्यूड, लॉन्गिट्यूड दिखने लगेंगे। इसके बाद पोलिंग स्टेशन फ़ोटोज़, तो फ़ोटोज़ चार प्रकार की रहती हैं दोस्तों, वो मैं आपको बता देता हूँ। जैसे आपको मान लीजिए अब चूँकि लोकसभा निर्वाचन है तो आपके पास पहले से पुरानी फ़ोटो इसमें इंस्टॉल्ड होगी, पुरानी फ़ोटो खींची हुई होगी, तो आपको क्या करना पड़ेगा, चार फ़ोटो से ज़्यादा इसमें अपलोड नहीं होती है। ठीक है, तो चार फ़ोटो पहले से अपलोड है तो आपको अब क्या करना पड़ेगा, जो भी फ़ोटो को पुरानी है उसको यहाँ क्लिक करना होगा। इसके बाद जैसे फ्रंट पीएस व्यू है, पोलिंग स्टेशन का फ्रंट व्यू, तो इसको डिलीट वाले ऑप्शन से डिलीट करना होगा। ठीक है, उसके बाद ही आप जो है नई फ़ोटो को ले पाएंगे। उसके बाद ये जो ऑप्शन है आपका अपलोड वाला खुल जाएगा। पहले आपको अपलोड वाला पे आप काम नहीं कर पाएंगे क्योंकि चार फोटो आपकी पहले से अपलोडेड होगी, तो आपको यहाँ से डिलीट करना पड़ेगा। और डिलीट के बाद ये डिलीट जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ लिखा आएगा Delete polling station photo, are you sure you want to delete this photo, this photo will be permanently deleted, ठीक है। तो यस डिलीट पर क्लिक करेंगे तो वो फ़ोटो डिलीट हो जाएगी। इसका की मैप व्यू वाला ये है, इसको डिलीट करना चाहें तो इसको डिलीट कर दें, सही है तो रहने दें, है ना। इस तरह से यहाँ पर जैसे मैंने दो डिलीट कर चुका, दो दिख रही, चार फोटो टोटल हम अपलोड कर सकते हैं इसमें, ठीक है। अब आपको एक कितने व्यूज़ हैं वो मैं दिखा देता हूँ। एक आपको गूगल मैप का जो व्यू है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो गूगल मैप व्यू से भी आपको आपकी वोटर लिस्ट में गूगल मैप व्यू के ज़रिए आपने पहले से फ़ोटो खींची होगी। तो एक अपलोड का ऑप्शन है यहाँ पर, अपलोड पर क्लिक करिए। अपलोड पर जैसे क्लिक करेंगे तो कुछ क्षणों के पश्चात, अच्छा ये आपको सीधे वोट जो बूथ है आपका, जो पोलिंग स्टेशन है, मतदान केंद्र क्रमांक है, मतदान केंद्र है, वहीं पर जाकर आपको खींचना पड़ेगा फ़ोटो, क्योंकि ये लेटीट्यूड लॉन्गिट्यूड अक्षांश देशांश लेगा, ठीक है, जीपीएस लेगा, इसलिए वहीं पर जाकर आपको करना पड़ेगा। आप आपकी वोटर लिस्ट से भी गूगल मैप व्यू को ले सकते हैं। ये देखिए करंट लोकेशन बताएगा, यस कर दें। इसके बाद यहाँ पर जो है ये आपके पास पहले से रखा होगा गूगल मैप व्यू, तो इसको आप अच्छे से यहाँ से खींच के खींच लें अपने मोबाइल से। कुछ क्षणों का इंतजार करें, नीचे ओके का ऑप्शन है, यदि रिट्राई करना है फिर से खींचना है तो रिट्राई पर कर दें, नहीं तो ओके पर क्लिक कर दें। तो ये गूगल का आपका गूगल मैप भी हो जाएगा। अच्छा, इसमें आप इसको क्रॉप कर सकते हैं, जैसे क्रॉप करना चाहें या इसको आपको ऐसा करना पड़ेगा, ठीक है, हाथ से आप इसको छोटा बड़ा भी कर सकते हैं, ठीक है, जैसे आप BLO APP में करते हैं उसी तरह से एक आप आसानी से कर सकते हैं, ठीक है। तो ये इस तरह से हो जाएगा। इसके बाद हमें क्या करना है, ये हमारा पूरा दिखने लगे। इसके बाद हमें यहाँ ऊपर सही का निशान है, इस पर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो कुछ क्षणों के इंतजार के पश्चात ये फ़ोटो यहाँ पर अपलोड हो जाएगी, ठीक है। और जो जो डिलीट करी आपने वो वो आपको फिर से जो है लोकसभा निर्वाचन को देखते हुए नई फ़ोटो इंस्टॉल करनी पड़ेगी। देखिए इसमें चार फोटोग्राफ्स रहती हैं। ये वो फोटोग्राफ is आप पहला रहता है बिल्डिंग का फ्रंट व्यू, जो आपका मतदान केंद्र है, पोलिंग बूथ है, पोलिंग स्टेशन है, उसका सामने बिल्कुल सामने से पूरा ऐसा फोटो आए जिसमें कि पूरा बूथ दिखे आपका, पूरा जो मतदान केंद्र है वो दिखे, तो वो बिल्डिंग का फ्रंट व्यू रहेगा। गूगल मैप भी मैंने आपको बता ही दिया है, इसमें हम जो गूगल मैप पहले सेव है हमारे वोटर लिस्ट में उससे ले लिया हमने। P S front view, front view जिसमें कि हमारा सारा रैंप आ जाए, जो हमने दिव्यांगजन के लिए रैंप बनाई है, वृद्ध जनों के लिए रैंप बनाई है, वो दिखने लगे। पूरा फ्रंट व्यू, इसमें दो दरवाजे साफ साफ देखें तो सामने से पूरा पोलिंग स्टेशन का, मतदान केंद्र का व्यू, उसकी फ़ोटो खींचना है। और फिर की मैप व्यू, की मैप व्यू जिसमें मैंने आपको बताया जिसमें कि हम पूरा नक्शा बनाते हैं वो, तो वो जैसे अभी इसमें आपको दो ओपन दिख रहे हैं क्योंकि दो फोटो अभी इसमें है पहले से, ठीक है। तो जैसे ये हमने कौन सा लिया, गूगल मैप व्यू, तो गूगल मैप व्यू पर क्लिक कर देंगे और सबमिट पर क्लिक कर देंगे, तो ये गूगल मैप व्यू का यहाँ पर आपको ये देखिए ये फोटो यहाँ पर आ चुका है, ठीक है।
तो आप इसमें तीन अभी एक अपलोड का ऑप्शन और दिख रहा है क्योंकि चौथा आपको और खींचना है। तो इस तरह से आप जितने चार फ़ोटो कम से कम खींच सकते हैं। की मैप व्यू आपको बता दिया मैंने, फिर इसके बाद बिल्डिंग, फ्रंट बिल्डिंग व्यू और गूगल मैप व्यू, ठीक है। इसी तरह चार ऑप्शन हैं, तो चारों ऑप्शन पर हमें फ़ोटो खींचना है। नए तरीके से खींच लें क्योंकि अब लोकसभा निर्वाचन आ चुका है तो एक बार अपडेट हो जाएगा, क्योंकि पहले विधानसभा निर्वाचन की फ़ोटो खींची हुई होगी, तो एक बार नए तरीके से पूरा अपडेट कर लें, चारों फ़ोटो खींच लें। इसके बाद आपको टोटल इलेक्टर देखने लगेंगे यहाँ पर, आपको मेल फीमेल पूरी जानकारी आपको यहाँ पर दिखने लगेगी। ये देखिए पूरा male female third gender PWD कितने हैं वो दिखने लगेंगे। अब यहाँ से एएमएफ और ईएमएफ चालू होते हैं, ठीक है। तो ये बहुत ज़रूरी है मूलभूत सुविधाओं की जानकारी जो अपलोड करना है हमें। तो इसमें पहले ही ऑप्शन है प्रोविज़न फॉर रैंप, रैंप लगी हुई है या नहीं पोलिंग स्टेशन पर, तो इसको आपको अवेलेबल और नॉट अवेलेबल है, ठीक है। तो कंपलसरी हमें रैंप लगाना ही है, यदि नहीं है रैंप अभी भी तो आप आपको नॉट अवेलेबल करना पड़ेगा, लेकिन चूँकि हमारे हमें कंपलसरी है कि रैंप लगाना है इसलिए अवेलेबल क्लिक करना है। अच्छा, इसमें भी तीन ऑप्शन है, गुड, एवरेज, पुअर, मतलब किस कंडीशन में रैंप अभी है। तो गुड पर क्लिक कर दें, मतलब गुड कंडीशन में, यदि एवरेज कंडीशन में तो औसत कंडीशन में तो एवरेज पर, पुअर कंडीशन में है तो पुअर पर क्लिक कर दें, ठीक है। तो बाय डिफ़ॉल्ट वो गुड पर क्लिक रहेगा, पहले से अवेलेबल रहेगा तो गुड पर क्लिक रहेगा, है ना, जिसके सामने क्रॉस लिखा था वो गुड पर क्लिक है। अच्छा, अब आप इसमें और भी कुछ लिखना चाहें तो यहाँ बगल में पेंसिल जैसा आपको दिख रहा होगा, पेन पेंसिल जैसा, इस पर क्लिक करें तो आप और कुछ भी यहाँ पर एंटर कर सकते हैं, जो भी आप चाहें वो कुछ और लिखना चाहते हैं आप रैंप के बारे में तो वो लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये हो जाएगा। इसके बाद प्रोविज़न फॉर ड्रिंकिंग वाटर, पेयजल की व्यवस्था के ऊपर तो अवेलेबल है, गुड पर बाय डिफ़ॉल्ट क्लिक है, है ना। इसमें भी आप यहाँ क्लिक कर कर और कुछ लिखना चाहें पेयजल के बारे में, तो पेयजल व्यवस्था के बारे में तो वो लिख सकते हैं। एडिक्वेटिव फर्नीचर, फर्नीचर कैसा है, अवेलेबल है, सभी फर्नीचर टेबल कुर्सी सब हैं तो गुड है तो गुड पर रहने दें। प्रॉपर लाइटिंग है, अवेलेबल है तो अवेलेबल पर क्लिक रहने दें, ठीक है। हेल्प डेस्क, हेल्प डेस्क बनी हुई है तो अवेलेबल है, गुड है, इस पर क्लिक रहने दें। प्रॉपर साइनेज, बोर्ड सब लगे हुए हैं सब दिशाओं के कि कहाँ क्या रहेगा, कौन सा गेट क्रमांक क्या है, किस जगह क्या व्यवस्था है, तो वो अवेलेबल है तो वो अवेलेबल क्लिक रहने दें और गुड पर रहने दें। टॉयलेट फैसिलिटी है, शौचालय है तो अवेलेबल पर क्लिक रहने दें। PS with permanent ramp, permanent ramp है पोलिंग स्टेशन पर तो अवेलेबल तो गुड, इस पर क्लिक रहने दें। PS buildings with adequate furniture, पूरा फर्नीचर है, अभी ईएमएफ शुरू हो गया, ठीक है, तो अवेलेबल है मतलब उपलब्ध है तो उपलब्ध गुड पर ही बाय डिफ़ॉल्ट गुड पर ही रहेगा। यदि आपको एवरेज करना है तो एवरेज पर क्लिक करना होगा, ठीक है, बाय डिफ़ॉल्ट गुड पर ही रहेगा।
एडिक्वेटिव फर्नीचर, फर्नीचर की व्यवस्था है तो अवेलेबल गुड। प्रॉपर लाइटिंग है वहाँ पर, उजाला है प्रॉपर तो अवेलेबल उपलब्ध है गुड। हेल्प डेस्क बनी हुई है, सहायता केंद्र अवेलेबल उपलब्ध है, गुड पर क्लिक, ठीक है। प्रॉपर साइनेज, सब बोर्ड लगे हुए हैं तो अवेलेबल गुड पर क्लिक। टॉयलेट है, शौचालय है तो ये भी क्लिक, ठीक है। PS with permanent ramp available है, गुड पर। PS buildings with adequate furniture, furniture है तो वो पूरा। अब इसका PS with shade shelter for protection from sun rain ETC, मतलब पोलिंग स्टेशन में पूरा छायादार, छाया के लिए शेल्टर या शेड ये सब लगे हुए हैं, जिसमें कि या तो धूप से बचत हो सके या बरसात से, ठीक है। तो अभी धूप चूँकि ज़्यादा रहेगी वोटिंग के समय, तो हमें छाया, छाया के लिए टेंट ये सब लगाना बहुत ज़रूरी है, तो वो अवेलेबल पर क्लिक करें गुड कंडीशन में। इसके बाद है PS with proper road connectivity, जो पोलिंग स्टेशन है, मतदान केंद्र है, उसके पास मतलब प्रॉपर रोड कनेक्टिविटी है, सड़क निर्माण है, वहाँ तक कनेक्ट है पूरा, तो अवेलेबल और किस कंडीशन में है तो गुड में है, गुड। अब ये ध्यान से देखिएगा, यहाँ अवेलेबल आप नहीं करिए, यहाँ not available, क्योंकि PS where voters have to cross river, valley, ravine और natural obstacle to reach PS. क्या ऐसा पोलिंग स्टेशन है जहाँ के लोगों को नदी क्रॉस करके आनी पड़ रही है या कोई सी वैली क्रॉस करके आनी पड़ रही है, ठीक है, कुछ भी प्राकृतिक चीज़ों ऐसी चीज़ें हैं जहाँ पर कि क्रॉस करके आनी पड़ी है, तो ऐसा not available, ठीक है। कुछ ही जगह ऐसा होगा, बाकी not available रहेगा, ठीक है, तो not available रहेगा। इसका PS with landline telephone fax connection, तो इसमें not available इसलिए लिखा है क्योंकि आजकल सबके पास मोबाइल रहता है, तो हमने यहाँ पर not available लिखा है, ठीक है, क्योंकि लैंडलाइन टेलीफोन और फैक्स कनेक्शन आजकल रहता नहीं है नॉर्मली, तो इसलिए not available. PS with mobile connectivity दिया से अवेलेबल, गुड कंडीशन में है तो गुड पर क्लिक करें, जिससे कि तो PS with mobile connectivity, तो मोबाइल कनेक्टिविटी रहती है सबके पास, मोबाइल है तो अवेलेबल गुड कंडीशन में कर दें। PS with internet facility, internet facility है, इंटरनेट फैसिलिटी भी रहती है उपलब्ध, तो गुड पर क्लिक कर दें। PS polling station with proper signage of building name and address, जहाँ पर पोलिंग स्टेशन जो मतदान केंद्र है उस पर सही तरीके से पूरे बिल्डिंग का नाम है ना और उसका एड्रेस लिखा हुआ है, तो अवेलेबल गुड कंडीशन में। PS with in L W is insurgency affected area, ये बहुत महत्वपूर्ण है, मतलब पोलिंग स्टेशन जो मतदान केंद्र है वहाँ पर कोई विद्रोह तो नहीं होता है, कोई लड़ाई झगड़े तो नहीं होते हैं, विद्रोह तो नहीं होता है, इंसर्जेंसी तो नहीं होती है, तो not available. यदि होती है तो अवेलेबल क्लिक करें, नहीं तो not available रहने दें। PS with forest semi forest area, polling station जो मतदान केंद्र है वो जंगल में है, तो अवेलेबल क्लिक कर दें। किस कंडीशन में है, गुड, एवरेज या पुअर वो लिख दें। यदि नहीं है जंगल क्षेत्र में तो not available पर क्लिक करने दें। PS in vulnerable critical location, ये बहुत महत्वपूर्ण है।
क्या जो पोलिंग स्टेशन है, मतदान केंद्र है, वो असुरक्षित एरिया में है? आ, तो नहीं है तो not available. Sensitive hyper sensitive polling station, क्या पोलिंग स्टेशन मतदान केंद्र संवेदनशील या अति संवेदनशील है जहाँ की लड़ाई झगड़े ज़्यादा हो सकते हैं? यदि हो सकते हैं तो अवेलेबल, नहीं हो सकते हैं तो नॉट अवेलेबल पर click. Permanent building in good quality condition, जो बिल्डिंग है जहाँ मतदान केंद्र की बिल्डिंग है वो सही क्वालिटी गुड कंडीशन में है तो अवेलेबल गुड लिख पर click. PS with less than twenty square metres, यदि जो पोलिंग स्टेशन है उस तक क्या है, मतलब लेस देन क्या 20 स्क्वायर मीटर से कम में है पोलिंग स्टेशन मतदान केंद्र, यदि है तो अवेलेबल, नहीं है तो not available click. PS building is dilapidated और डेंजरस, तो डिलेपिडेटेड मतलब जीर्ण शीर्ण अवस्था में है या फिर खतरनाक अवस्था में है पोलिंग स्टेशन मतदान केंद्र, ठीक है, कहीं कवेलू गिर रहे हैं, कहीं दीवार गिर रही है, ऐसा तो नहीं है, तो नॉट अवेलेबल तो नॉट अवेलेबल, ठीक है, मतलब ऐसी स्थिति नहीं है। PS is in government building premises, क्या सरकारी भवन में पोलिंग स्टेशन है मतदान केंद्र, तो यस अवेलेबल है, उपलब्ध है, गुड कंडीशन में है। PS located in institution religious place, तो yes available good. PS is in school college building, school college building में है तो यस अवेलेबल है, गुड क्वालिटी में। PS in ground floor, नीचे ही है, ग्राउंड फ्लोर पर ही है तो अवेलेबल गुड कंडीशन में है। PS polling station having separate door for entry and exit, जो मतदान केंद्र है उसके लिए अलग अलग आने जाने के लिए जो है दरवाजे हैं, तो yes available. Political party office situated within two hundred metres of PS premises, क्या जो पॉलिटिकल पार्टी है, राजनीतिक पार्टियां जो हैं उनके ऑफिस 200 मीटर के अंदर हैं क्या मतदान केंद्र के 200 मीटर के एरिया में ही है क्या, तो नॉट अवेलेबल, ठीक है, क्योंकि नहीं रहना चाहिए इसलिए नॉट अवेलेबल पे क्लिक है। PS having drinking water facility in the premises, क्या मतदान केंद्र पर पेयजल की अच्छी व्यवस्था है तो available. PS having electricity supply, electricity supply अच्छी है, वहाँ पर बिजली का जो है अच्छे से सप्लाई हो रही है तो available. PS building having proper lightings features ETC, जो मतदान केंद्र है वहाँ पर अच्छे से प्रॉपर लाइटिंग है, उजाला है, सब बिजली की व्यवस्था है, और यदि बिजली चले जाती है, कोई सी ऐसी प्रतिकूल परिस्थिति आती है तो उसके लिए भी व्यवस्था है, टार्च वार्च या फिर टार्च इनकी या फिर कोई सी बैटरी इनकी व्यवस्था है या नहीं तो अवेलेबल, ठीक है। PS buildings with toilet male female, पुरुष और महिला के लिए अलग अलग शौचालय की व्यवस्था है तो अवेलेबल उपलब्ध है। पार्किंग अवेलेबल, पार्किंग के लिए व्यवस्था है अवेलेबल। लाइटिंग अवेलेबल, उजाला है वहाँ पर, लाइट की व्यवस्था है तो अवेलेबल गुड कंडीशन में। तो ये सब एक बार आप पूरा चेक कर लें, पूरी फिलअप कर लें। इसके बाद आप आखिरी में क्या करना है, आपको अपडेट पर क्लिक करना है, ठीक है। या ये काम जरूर करना है दोस्तों, क्योंकि इसके बाद ही हमारा जो हमारा हमने सब अपडेट किया है, सारी चीज़ें करी हैं, तो वो एक बार आज की डेट में जो है अपडेट हो जाएगा लोकसभा निर्वाचन 2024 के लिए। तो ये मैं अपडेट पर क्लिक करता हूँ। जैसे ही क्लिक करेंगे तो सक्सेसफुली अपडेटेड का मैसेज आ जाएगा।
मतलब हमारा जो है लोकसभा निर्वाचन 2024 के लिए पूरी व्यवस्था तैयार है, अपडेटेड है। ठीक है, इसके बाद हम होम पर क्लिक कर देंगे। तो ठीक है दोस्तों, ये पूरी प्रोसेस है A M F E M F की online एंट्री करने की, बी एल ओ के माध्यम से फैसिलिटीज़ अपडेट करने की, और जो कि लोकसभा निर्वाचन 2024 के परिप्रेक्ष्य में हम सारी चीज़ें फिर से पूरा अपडेट कर रहे हैं फैसिलिटीज़ को, ठीक है, व्यवस्थाओं को, ए एम एफ और ई एम एफ। इसी तरह दोस्तों और भी जानकारी से अपडेट होने के लिए आप मेरे साथ बने जो रहिए। आपको पता ही है मेरी YouTube channel online panchayat है और आप अधिक से अधिक सब्सक्राइब करें जिससे आपको मेरे प्रत्येक नए वीडियो और प्रत्येक नए अपडेट की जानकारी प्राप्त होती रहे। तो दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।